कि मैं हिंदू औरतों को बचाऊंगा यह सब मैं आपको इसलिए बता रहा हूं था कि आप समझ सको कि मैंने इस वोटिंग को लेकर बहुत ही ज्यादा रिसर्च की उसके बाद में इस वीडियो को सुट कर रहा हूं तो फाइनली आज मेरा तीसरा दिन है और मुझे यह पता चला है कि एलविश यादब एक ऐसा यूटूबर है जो कि मजब की नाम पर गाली देने वाले में से निकला और यह मैं नहीं आपको एक लाइफ प्रूब में दिखाने वाला और अपना ही धर्म का यानि हिंदूइजम धर्म का गलत इस्तिमाल करते हैं एलविश की राय सुनिए धर्म के उपर, रिलिजिन के उपर मतलब भगवान शिफ को स्मोकिंग और गांजा से एसोसियेट करना हनुमान चालिसा में दो लाइने हैं दोस्तों भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे देखिए एलविश ने अपने वीडियो में इसे कैसे डिपिक्ट किया है एलविश ऐसे लोगों में से है जो बहुत ही घटिया तरीके से हिंदू धर्म का इस्तिमाल करता है व्यूस पाने के लिए मतलब धर्म का इस्तिमाल करना है इसी घटिया चीजे प्रमोट करने के लिए तरीके से वीडियो में औरतों को अब्जेक्टिफाइ करता है और फिर वीडियो बनाता है कि मैं हिंदू औरतों को बचाओंगा यह सब मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप समझ सको कि एलविश जैसे बहुत से ढोंगी है सोशल मेडिया पर फुकरा इंसान की बात करें तो अभी तक मुझे एक भी ऐसा वीडियो नहीं मिला जो कि फुकरा इंसान की जुबान से गाली निकला हो बेटी जैसे डाटर डाटर बोल के मैं यहां खोई तो यहां पर आप नगो देख सकते हूँ कि यहां पर फुकरा इंसान नहीं कहा कि डाटर डाटर बॉल करके भैस की आँख ऐसा बोला है उन्होंने और लोगों को इंसाइटी फिल हुआ हूँ और एलविश यादब की बात करें तो वो जिस घर में है अभी यानि की बिग बॉस के ओनर को ही पहले गाली दिया करते थे एक होतर चूतिया, एक होतर महा चूतिया, फिर आतर सल्मान कान के फैंड मेरी फोटोस एडिट कर रहे हैं, मेरा स्क्रीन शोर्ट चैट के जो हैं, उसको एडिट कर रहे हैं, बहुत सारी चीजे करते हैं बाई सुकर मनाव मोदी जी का कि लोग डाउन होगा, तम सारे पास होगे, ना तो बैंडों साथ भी पास नहीं होती तुम से बैस तो सारी फेक आइडि तो मैसी चीजे कर रहे हैं पर एक आधी जो तो तीन रियल आइडि मिल जाएंगी, इनकी खोल कर देखोगे, तो वे ना छपरी बाल कर रहे हैं, मुंबई साइडि के जो जो पड़ी मेरा हैं, मजाक ने उड़ा रहा हैं कि जो जो पड़ी हैं बैंचो कहां, तुम किस ने दे दिया, तुम्हारे हाथ में फोन जिसमें तुम सोचल मीडिया पर आगे, वे बालगना रहे हैं, जो 20-20 रुपे मडर कर दे रहे हैं, एक सिग्रेट बीडी के पीछे हैं, उस तरह मात दे गले पर ऐसी बैन फोलेंग हैं, सल्मान गानी की सच इसका मतलब यही है, कि एलबिश यादब थूप कर चाटने में से निकला, और फुकरा इंसान एक ऐसा यूटूबर है, जो कि गरीबों को मदद भी करता है, और अपने साथ रहने वालों को भी अपना ही तरह देखता है, और अब आपकी बारी है, कि आप इस दोनों में से क इसको सपोर्ट करना चाहते हैं, अपने धर्म का मजाग उड़ाने वालों का, या फिर सब की धर्म को इजज़त करने वालों का वोट देंगे आप, चलिए और मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में, कोई नई टोपिक के साथ तब तक के लिए, बाबाई, टेक कियर, असलाम वालीकूम, वोट फोर उक्राइन सान, मेरी तरफ से, और आप अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा,